मित्रों, पौराणिक काल के आपने भी कई श्रापों के बारे में पढ़ा या फिर सुना होगा। पुरातन काल में जब भी कोई गलत काम या फिर बुरा व्यवहार करता तो एक पवित्र आत्मा वाला व्यक्ति उसे श्राप दे देता, जिसका फल उसे भोगना पड़ता। अब उस काल के मुख्य श्राप कौन से हैं, आइए मिलकर जानते हैं। युधिष्ठिर का स्त्री जाति को श्राप। Mahabharat के शांति पर्व की माने तो युद्ध खत्म होने के बाद जब महारानी कुंती ने पुत्र युधिष्ठिर को बताया कि कर्ण तुम्हारा बड़ा भाई था, तो पांडवों को इस बात का बहुत दुख हुआ। तब युधिष्ठिर ने विधि विधान के साथ कर्ण का अंतिम संस्कार किया। वहीं जब माता कुंती ने पांडवों को कर्ण के जन्म का रहस्य बताया तो वो शोक में डूब गए और युधिष्ठिर ने पूरी महिला जाति को श्राप दे दिया कि आज से कोई भी स्त्री कोई भी राज नहीं छिपा पाएगी। और मित्रों, तभी से हर महिला आज तक ये श्राप भुगत रही है। ऋषि किंदम का राजा पांडु को श्राप। द्वापर युग में एक बार राजा पांडु शिकार करने वन में गए। उन्होंने वहां एक हिरन के जोड़े को नजदीकियां बनाते देखा और उन पर बाण चला दिया। लेकिन असलियत में वो कोई हिरन और हिरनी नहीं, बल्कि ऋषि किंदम और उनकी पत्नी थी। राजा पांडु का वो बाण ऋषिवर और उनकी पत्नी को लगा, जिससे उनकी पत्नी की वहीं पर मृत्यु हो गई और ऋषिवर भी अपनी आखिरी सांसें लेने लगे। इसके बाद ही ऋषि किंदम ने राजा पांडु को ये श्राप दिया था कि आप जब भी अपनी पत्नी के साथ मिलन करेंगे उसी पल आपकी मृत्यु हो जाएगी। और मित्रों, इसी श्राप की वजह से जब राजा पांडु अपनी दूसरी पत्नी माद्री के साथ संबंध बना रहे थे, उसी पल उनकी मृत्यु हो गई और फिर पति के मरने के बाद देवी माद्री ने भी अपने प्राण त्याग दिए थे। मांडव्य ऋषि का यमराज को श्राप। Mahabharat के अनुसार एक बार ऋषि मांडव्य को राजा ने भूलवश चोरी का दोषी मानकर सूली पर लटकाने की सजा सुना दी। सूली पर कुछ दिनों तक चढ़े रहने के बावजूद जब उनकी आत्मा नहीं निकली तो राजा को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने ऋषि मांडव्य से माफी मांगकर उन्हें छोड़ दिया। बाद में ऋषि यमराज के पास पहुंचे और उनसे पूछने लगे कि मैंने अपने जीवन में ऐसा कौन सा पाप किया था जो मुझे इस तरह के झूठे आरोप की सजा मिली। तब मृत्यु के देवता यमराज ने बताया कि जब आप 12 साल के थे तब आपने एक फतिंगे की पूंछ में सींक चुबाई थी और उसी कर्म की वजह से आपको यह दर्द सहना पड़ा। तब ऋषि मांडव्य यमराज से बोले, 12 साल की उम्र में तो किसी को धर्म अधर्म की बातें पता ही नहीं होती और तुमने एक छोटे से पाप का मुझे बहुत बड़ा दंड दिया है, इसीलिए मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम्हें शूद्र योनि में एक दासी के बेटे के रूप में जन्म लेना होगा। और मित्रों, ऋषि मांडव्य के इसी श्राप के चलते यमराज को महात्मा विदुर के रूप में जन्म लेना पड़ा था। नंदी का रावण को श्राप। वाल्मीकि रामायण के अनुसार एक बार लंकापति रावण महादेव शिव शंभू से मिलने कैलाश पहुंचे। वहां उसने नंदी देव को देखकर उनके स्वरूप का मजाक उड़ाया और उन्हें बंदर की तरह मुख वाला कहा। तब नंदी जी ने रावण को श्राप दिया था कि बंदरों की वजह से ही तेरा सर्वनाश होगा। जिसके बाद की कथा तो आप जानते ही हैं कि किस तरह राम जी के साथ मिलकर पूरी वानर सेना ने लंका को तहस नहस कर दिया था। कद्रू का अपने पुत्रों को श्राप। जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना की तब उनके मानस पुत्र ऋषि कश्यप ने प्रजापति दक्ष की बेटियों से विवाह किया, जिनमें से एक का नाम कद्रू तो दूसरी का नाम विनता था। कद्रू ने अपने पति से 1000 नागों की कामना की थी, तो वहीं विनता ने केवल 2 पक्षियों की। कद्रू के पुत्र शेषनाग, वासुकी, कालिया और तक्षक जैसे कई शक्तिशाली नाग थे। वहीं देवी विनता के एक पुत्र का नाम अरुण, जो सूर्यदेव के रथ का सारथी था। वहीं दूसरे का नाम था गरुड़, जो बड़ा ही वीर और अपनी माँ की तरह ही साफ मन वाला था। गरुड़ अपनी अच्छाई के चलते ही भगवान श्रीहरि नारायण का वाहन बने। जानकारी के लिए बता दें कि महर्षि कश्यप की ये दोनों पत्नियां विनता और कद्रू बात बात पर शर्त लगाया करते और जो शर्त जीत जाता दूसरा उसकी बात मानता। वहीं एक बार की बात है कि दोनों बहनें वन में टहल रही थी। शाम का समय था, तभी वहां से उन्हें देवराज इंद्र का घोड़ा जाता दिखाई दिया, जिस पर कद्रू के मन में विचार आया कि अगर मैं किसी भी तरह शर्त लगाकर विनता को अपनी दासी बना लूं तो कितना अच्छा होगा, क्योंकि विनता का पुत्र गरुड़ मेरे पुत्रों से बहुत ही ज्यादा ताकतवर है। इस तरह वो भविष्य में कभी भी उन्हें परेशान नहीं कर पाएगा। मैं विनता को काबू करूंगी और वो अपने बेटे गरुड़ को। ये सारी बातें मन में सोचने के बाद कद्रू ने विनता से कहा कि देखो वो घोड़ा सफेद रंग का है लेकिन उसकी पूंछ काली है। अपनी बड़ी बहन से प्यार करने वाली विनता ने उत्तर दिया कि दीदी नहीं, ये घोड़ा पूरा सफेद है और इसकी पूंछ भी। विनता ने फिर कहा तो ठीक है, फिर शर्त लगाते हैं, हम में से जो भी ये शर्त हारेगा उसे जीतने वाले की दासी बनकर रहना होगा। फिर उस घोड़े को देखने के लिए अगला दिन तय किया गया। जंगल से घर आकर कद्रू ने शर्त जीतने के लिए अपने सर्प पुत्रों से कहा कि वो उस घोड़े की पूंछ से चिपक कर उसकी पूंछ का आकार ले ले। अपनी विमाता विनता के लिए अपनी सगी माता कद्रू और अपने भाइयों के छल की भावना देखकर शेषनाग और वासुकी ने अपने परिवार का त्याग कर दिया। वहीं शेषनाग और वासुकी के अलावा भी कई सर्पों ने इस काम को करने से मना कर दिया। उन्होंने अपनी माता को समझाने का बहुत प्रयास किया कि माता आप तो विनता के साथ छल कर रही हैं, वो आपकी बहन है और हम इस काम में आपका साथ नहीं देंगे। इस पर देवी कद्रू को बहुत गुस्सा आया और वो कहने लगी कि तुम लोगों ने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम सभी को ये shrap देती हूँ कि जन्मेजय के यज्ञ में तुम सभी जलकर राख हो जाओगे। उर्वशी का अर्जुन को shrap. Mahabharat का युद्ध होने से पहले जब अर्जुन दिव्यास्त्र प्राप्त करने के लिए स्वर्गलोक गए हुए थे तो वहां अप्सरा उर्वशी उनका रूप देखकर उन पर आकर्षित हो गई और उसने अर्जुन से कहा कि तुम मेरे साथ नजदीकियां बनाओ। लेकिन अप्सरा उर्वशी ने कुरुवंश के एक राजा के साथ पहले ही संबंध बनाए थे, जिस हिसाब से वो अर्जुन की माता लगी। कुंती पुत्र भी ये बात जानते थे, इसीलिए उन्होंने ऐसा करने से मना कर दिया। ये सुनकर उर्वशी को बहुत गुस्सा आ गया और उन्होंने अर्जुन को shrap दिया कि तुम नपुंसक की तरह बातें कर रहे हो, इसीलिए तुम एक साल के लिए नपुंसक हो जाओगे, तुम्हें महिलाओं में नर्तकी बनकर रहना पड़ेगा। जब ये बात अर्जुन ने देवराज इंद्र को बताई तो उन्होंने कहा कि अज्ञातवास के समय ये shrap ही तुम्हारी मदद करेगा और इस तरह तुम्हें कोई पहचान नहीं सकेगा। इसके बाद अपने अज्ञातवास के समय विराट नगर में अर्जुन एक नर्तकी बृहन्नला बनकर वहां के राजा की बेटी उत्तरा को नृत्य सिखाते थे।
तुलसी का भगवान विष्णु को श्राप। शिव पुराण के मुताबिक शंखचूड़ नामक एक राक्षस था जिसे दैत्यों का राजा कहा जाता था। शंखचूड़ की एक पत्नी थी जिसका नाम था तुलसी। उसने अपनी शक्तियों से तीनों लोकों में हाहाकार मचा रखा था, इसीलिए उसका वध करना बहुत जरूरी था। लेकिन उसकी पत्नी तुलसी के पतिव्रता होने के चलते देवता शंखचूड़ को मारना तो दूर, उसे हरा तक नहीं पाते थे। फिर सभी देवता भगवान विष्णु की शरण में गए और उनसे मदद मांगने लगे। देवताओं की प्रार्थना करने पर भगवान श्रीहरि नारायण ने छल से तुलसी का पतिव्रत धर्म भंग कर दिया, जिसकी वजह से देवता शंखचूड़ को परास्त करने में सफल हुए। लेकिन जब ये बात तुलसी को पता चली तो वो बहुत क्रोधित हो गई, जिसके बाद तुलसी ने विष्णु जी को पत्थर बन जाने का श्राप दे दिया। तब नारायण जी ने न केवल तुलसी का ये श्राप स्वीकार किया बल्कि उसे वरदान भी दिया कि वो हमेशा हमेशा के लिए पृथ्वी पर गंडकी नदी और तुलसी के पौधे के रूप में पूजी जाएगी। अब मित्रों बता दें कि गंडकी नदी वही है जहाँ से निकलने वाले पत्थर को शालिग्राम कहा जाता है। ऋषि श्रृंगी का परीक्षित को श्राप। पांडवों के स्वर्ग जाने के बाद अभिमन्यु के बेटे परीक्षित का शासन आया। उसके राज्य में सभी सुखी और संपन्न थे। इसी तरह एक बार राजा परीक्षित शिकार करने जंगल में कहीं दूर निकल गए और कुछ देर बाद उन्हें बहुत प्यास लगने लगी। तभी उन्हें सामने एक आश्रम दिखाई दिया और वो आश्रम किसी और का नहीं बल्कि ऋषि शमीक का था। प्यास के चलते परीक्षित उस आश्रम में गए और ऋषि को प्रणाम करते हुए बोले, हे ऋषिवर, मुझे प्यास लगी है, आप मुझे थोड़ा जल पिला दे। ऋषि शमीक अपने ध्यान में लीन थे, जिस वजह से उन्हें कुछ भी सुनाई नहीं दिया। उधर राजा को लगा कि ये तो मेरा अपमान कर रहे हैं और मेरे बार बार कहने पर भी मेरी बातें नहीं सुन रहे। लेकिन मित्रों आपको बता दें कि राजा के मुकुट पर उस समय कलयुग बैठा था, जिसके चलते उनका दिमाग भ्रष्ट हो गया। ऋषि की आंखें न खोलने पर राजा ने क्रोध में आकर ऋषि के गले में एक मरा हुआ सांप डाल दिया। वहीं कुछ समय बाद जब ऋषि शमीक का बेटा श्रृंगी नदी से नहाकर आश्रम लौटा तो उन्होंने देखा कि उसके पिता के गले में मरा हुआ सांप लिपटा है। ये देखकर उसे बहुत क्रोध आया और उसने राजा परीक्षित को श्राप दिया कि अगले 7 दिनों के अंदर एक विषैले नाग के डसने से आपकी मौत हो जाएगी। तभी शमीक ऋषि भी अपने ध्यान से जागे और अपने पुत्र से कहने लगे कि पुत्र, तूने ये सही नहीं किया। ये राजा अपनी प्रजा का रक्षक है और इसने इतना बड़ा अपराध नहीं किया था कि तुमने उसे इतना बड़ा श्राप दे दिया। ऐसा होने के बाद ऋषि शमीक को बहुत पछतावा हुआ और उन्होंने राजा परीक्षित से माफी भी मांगी। राजा अनरण्य का रावण को श्राप। त्रेता युग के दौर में रघुवंश में एक परम प्रतापी राजा हुए जिनका नाम अनरण्य था। जब लंकापति रावण विश्व विजय करने निकले तो राजा अनरण्य से उनका भीषण युद्ध हुआ, जिसमें राजा अनरण्य मारे गए। लेकिन मरने से पहले उन्होंने रावण को ये श्राप दिया कि मेरे ही वंश में जन्म लेने वाला एक युवक तेरी मौत का कारण बनेगा। जिसके बाद आगे चलकर उन्हीं के वंश में भगवान श्री राम ने जन्म लिया और रावण का वध करके पूरी पृथ्वी पर धर्म का परचम लहराया। परशुराम का कर्ण को श्राप। Mahabharat के अनुसार परशुराम भगवान विष्णु के छठे अवतार थे।
सूर्यपुत्र कर्ण उन्हीं के शिष्य थे और जब कर्ण को धनुर्विद्या सीखनी थी तब उन्होंने परशुराम को अपना परिचय एक ब्राह्मण के रूप में दिया था। फिर एक बार परशुराम जी कर्ण की गोद में सिर रखकर सो रहे थे और उसी पल कर्ण को एक जहरीले कीड़े ने काट लिया। अपने गुरु की नींद में कोई परेशानी न आए ये सोचकर कर्ण खुद दर्द सहते रहे, लेकिन उन्होंने परशुराम को नींद से नहीं जगाया। नींद से उठने पर जब भगवान परशुराम ने कर्ण को असहनीय दर्द को सहते देखा तो वो समझ गए कि कर्ण एक ब्राह्मण नहीं बल्कि एक क्षत्रिय है। तब गुस्से से लाल परशुराम ने कर्ण को श्राप दिया कि मेरी सिखाई हुई शस्त्र विद्या की जब तुम्हें सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी उस समय तुम ये विद्या भूल जाओगे। तपस्विनी का रावण को श्राप। मित्रों, पुरातन काल में एक बार रावण अपने पुष्पक विमान से कहीं जा रहे थे, तभी उसने एक सुंदर स्त्री को देखा जिसका नाम वेदवती था, जो भगवान विष्णु को अपने पति रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या कर रही थी। रावण ने तुरंत उसके बाल पकड़े और अपने साथ चलने को कहा। ऐसा करने से वेदवती ने मना किया, जिसके बाद रावण उसे जबरन ले जाने लगा। तभी वेदवती ने लंकापति को श्राप दिया कि एक महिला के कारण ही तेरी मृत्यु होगी, जिसके कई वर्षों बाद देवी सीता ही रावण की मृत्यु का कारण बनी। गांधारी का भगवान कृष्ण को श्राप। Mahabharat का युद्ध खत्म होने के बाद जब भगवान कृष्ण गांधारी को सांत्वना देने पहुंचे तो अपने बेटों की मौत पर महारानी गांधारी ने भगवान कृष्ण को ये श्राप दे दिया कि जिस तरह पांडव और कौरव अपनी आपसी फूट के चलते नष्ट हुए हैं, उसी तरह तुम भी अपने कुल के लोगों का वध करोगे। आज से 36 साल बाद तुम अपने भाई और पुत्रों का नाश हो जाने पर अकेले रह जाओगे और इस दुनिया से चले जाओगे। और मित्रों, कहा जाता है कि गांधारी के इसी श्राप के चलते भगवान कृष्ण के कुल यदुवंश का अंत हुआ था। तो मित्रों, ये थे पुरातन काल के 12 सबसे चर्चित श्राप। अगर आपको आज की हमारी ये प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो इसे अपने मित्रों रिश्तेदारों के साथ भी जरूर साझा करें।